गुड मॉनिंग मैं प्रशान गैलाथ एंशेंट इंडिया प्राचिन भारत के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं आज का जो हमारा टॉपिक है श्रिम्प डेजीज को लेकर है जो आपने अपनी कल्चर में वाटसब ग्रूप में फेस्बुक पे गूगल पर बहुत बार यह देखा होगा पर हमेशा सल्यूशन में डाउट रहकता है कि कौन सा क्लिनिकल साइन है कौन सा नहीं है क्या प्रेव हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपका वीडियो रहेगा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल एंशेंट इंडिया अग्रे बिजनेस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेस सब्सक्राइब कर दिजिये और प्रेस्ट बेल आइकन सो देट यू कन गेट निव नोटि ग्रूथ रिटार्डेशन, ब्लैक गिल, वाइब्रुसिस, अल्ली मॉटरिलिटी सिंड्रॉम, EMS और वाइट स्पॉट, अल्मोस्ट 8-10 कॉमन डिजीज हैं जो आपकी श्रिम फार्मिंग में मिलता है जो आपका 90-120 डेस का कल्चर है तो कैसे उनको प्रेवेंट कर सकते हैं क्या उनका ट्रेटमेंट है, क्या क्यों है, तो शुरू करते हैं Common Clinical Sign of Disease, तो कैसे समझेंगे कि वो डिजीज ही है Reduce Feed Intake, जब आपका एनिमल फेट लेना कम कर देगा, तो जो भी आपकी फेडिंग ट्रे है, चेक ट्रे है, उनमें आप देखिए Abnormal Swimming, अगर आपको जब आप अपने pond पर अपने farm पर विजिट करेंगे, तो कुछ भी ऐसा साइन आपको लगता है, तो just notice this Respiratory Distress, General Weakness, Lethargy, Abnormal Coloration of Body and Organs, Appearance of White or some other spots on the body तो ये कुछ common science हैं कि जिनको देख कर, physically examine करके, आप समझेंगे कि कुछ ना कुछ ठीक नहीं है, और you can take some preventive measure Common Cause of Disease Disease, जब भी हम लापरवाही करते हैं अपने कल्चर में, जो भी हमारा schedule है, जो भी हमारा routine है, जो भी water parameter को focus करना है, जहाँ पे भी हम lag करें, चाहिए वो हमारा carp fish का culture हो, catfish का culture हो, natural pond में, earthen pond में, cemented tank में, bioflock tank में, जब भी हम अपने schedule से 19-20 कुछ भी होते, definitely we will face the issues Improper assimilization, rough and excessive handling, overcrowding, excess feed, abnormal environmental condition, presence of toxic gases such as ammonia और hydrogen sulfide, lack of sufficient nutrient, तो जब भी आप अपने seat को stock कर रहे हैं, तो आप अपना pH, अपना temperature और अपना salinity, तीनों parameters को देखके, proper examine करके, तभी आप अपने pond में, nursery tank में, आप उसको stock करें, handling जो है, बहुत लंबा अगर है, तो उसको proper करें, early morning, late night, late evening में ही आप stock करें, stocking सबसे बड़ा मुद्धा है कि 60 piece per cubic meter, 120 piece per cubic meter, 200 piece per cubic meter, 500 piece, तो over crowding अगर आप कर रहे हैं, तो उसके against में environment भी आप उसको वैसा ही provide करें, आपका water quality हमेशा good हो, एरियेशन की facility आपकी अच्छी हो, excess feed आप हमेशा कोई सा भी culture कर रहे हैं, feeding tray, check tray उसमें proper हो आपका, और हमेशा closely monitor करना है आपको feeds को लेके, क्योंकि आपका जो input cost है 50 to 70 percent वो feed पर होने वाला है, तो ज़्यादा देंगी तब भी आपका loss है, और environmental भी loss है, abnormal environment condition, अगर हम अपना coastal belt देखें, तो वो हमारा moderate temperature रहता है, वहाँ पर ये issues हमें नहीं आते हैं, पर जब भी हम अपनी northern belt की बात करते हैं, तो हमें temperature में variation बहुत ज़्यादा मिलते हैं, उन condition को measure करने हैं, और especially आपका nursery tank में, जो आपकी water parameter की monitoring है, अगर वो आप अपने 24 into 7 proper रखते हैं, तो definitely कोई disease आएगा ही नहीं, क्योंकि अगर एक बार आपका disease outbreak हुआ, तो definitely culture में loss होना ही होना है, lack of sufficient nutrients, तो जब भी अगर आप अपना feed formulation करने हैं, अपना farm made feed दे रहें, तो वो proper आपका balanced diet हो, minimum 35-40% तक का उसमें protein content हो, कुछ आपने term सुना होगा SPF और PCI, SPF stands for specific pathogen free, तो जब भी आपकी hatchery से आपका seed आएगा, तो कुछ pathogens जो भी आपके bacteria, viral के career हैं, उनके testing के साथ आएगा, document proper आएगे, जिससे आपको पता चलेगा कि जो आपका seed है, उसमें कोई pre disease नहीं है, PCR, PCR stands for polymers chain reaction, early pathogen detection is a crucial measure in preventing disease, spread in shrimp agriculture system and the DNA based polymers chain reaction, technique is widely used as a measure diagnostic tool for shrimp pathogens, तो ये सब आपका बहुत scientific है, और I think हमारे North India में कोई भी ऐसा private या गौर्मेंट, lab नहीं है, तो हमें prevention is better than cure, तो पहले से ही prevent करना है, biosecurity आपको measure करना है, water quality आपको measure करना है, food quality measure करना है, minerals, vitamins, वो आपके proper जाने चाहिए, so that यहां तक हमारी वो issues आएना, abnormal condition, swimming near the water surface, जब भी आप अपने pond में, अपने tank में देखेंगे, तो जब भी water surface के पास होगा, अधिकतर अगर water condition optimum है, तो हमेशा आपका shrimp और prawn या तो column feeder है आपका वो, या bottom feeder है, तो उन्हीं दो surface पे मिलेगा, जब भी आपको upper surface पे मिलता है, तो कुछ ना कुछ issues है, due to toxic gases हो सकता है, due to less DU हो सकता है, possible reasons, low DU, और how to diagnose, test DU content of water, तो आप जो भी आपका 24 into 7 में water quality check है, वो आप measure करें और उसी के according आप corrective action लें, और उसी से जुड़ावा आपका early mortality syndrome है, in general, शुरू के 24 से 48 hours में mass mortality user को, farmer को मिलता है, abnormal condition, presence of floating white fetches, तो जब भी आप अपने point में देखेंगे, तो इस तरह के आपको white-white सा material तेहरताव मिलेगा, possible reasons, white fetches syndrome है वो आपका, जिसे आप EHP भी बोलते हैं, how to diagnose, डाइग्नोस करने के लिए आपका vibrio count है, जो आप water का, और PCR based deduction है, जिसमें आपका scientific lab में वो आपका होगा, vibrio count आप अपने आप से कर सकते हैं, easy method है, इसी वीडियो के next वीडियो में हमें separate videos पर बनाएंगे, so that you can easily detect it, but सबसे पहला primary motor है कि आप अपनी water quality को और environmental condition को okay रखे, abnormal condition, growth retardation और size variation कि जब भी आप देखेंगे अपना check tray में तो जो आपका shrimp, जो आपका प्राउन है कि वहाँ पे abnormal size होगा, size uniformity नहीं होगी, तो उसका possible reason क्या है आपका, MBV, EHP, HPV, hypodermal, seed quality, improper feeding, तो क्या क्या आप primitive measures उसके लिए कर सकते हैं, सबसे पहला आपका PCR based deduction है, और जो आप feed वगेरा यूज कर रहे हैं, उसको भी आप अपना feeding lab में check करा सकते हैं, abnormal condition आपका, red body coloration, तो हमेशा examine करना है आपका, white leg shrimp है तो जब भी आपको कुछ abnormal sign उस पे मिलें, coloration को लेके, possible reason आपका stress हो सकता है, जो physical या आपके environmental दोनों में हो सकता है, DO की वज़े से हो सकता है, excess temperature की वज़े से हो सकता है, salinity के variation की वज़े से हो सकता है, syndrome viruses हो सकता है, जो आप TSV के नाम से जिसको जानते हैं, और feed की वज़े से भी हो सकता, infected feed या आपका farm पर काफी दिनों का feed है, तो हमेशा feed quality को भी observe करें, और सबसे पहला आप अपनी water quality को observe करें, PCR based detection है, test total vibrio count of water और animal, और check the feed for moisture, तो fungal वगेरा, कुछ infection वगेरा तो नहीं है, तो वो चेक करें, तो सबसे पहले, सबसे मेज़र आप water quality को अगर आप optimum रखेंगे, तो कुछ जरूरत होगा ही नहीं, क्योंकि PCR के बाद भी आपके पास कोई as such full proof solution नहीं है, only harvest बज़ता है, या mass mortality, abnormal condition क्या है, presence of white spot, तो जो भी आपका prawn, shrimp, उस पे white spot आपको दिखाई देंगे, अगर आप closely monitor करेंगे, अपना check tray में, possible reasons क्या हैं उसका, white spot syndrome virus, जिसे आप W, SSV बोलते हैं, bacteria हो सकता है, mineral deposits हो सकता है, how to diagnose, physical observation, अगर आप check करेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, अगर आपके पास labs हैं, तो confirm through PCR, microscopic observe, और check the mineral content, जो आपके water के mineral content है, sodium, potassium, calcium, magnesium, उनको चेक करेंगे, और mineral content आपके balance होने चाहिए, उसके लिए अपने एक separate video बनाया हुए, description में आपको उसके लिए मिल जाएगा, abnormal condition, bent, rustum, जो आगे का antenna है, या जो body है, आपकी वो bent मिलेगा, मुडावा मिलेगा, possible reasons किया है उसका, viral है आपका, vibrio हो सकता है, कैसे उसको diagnose करेंगे, PCR, एक एक लॉज़ करेंगे, या आप अपना water quality को maintain रखें, abnormal condition, antenna cut, आगे के जो antennas होता है, वो आपको trim मिलेंगे, cut मिलेंगे, possible reasons किया है उसका, कि जो आपका vibrio है, उसकी वज़े से हो सकता है, how to diagnose, test, total vibrio count of water, और animal, ये एक simple test है, जो आप अपने farm पर भी कर सकते हैं, abnormal condition, soft cell, तो ये malting के आसपास का, या mineral imbalance का है, काफी बार farmers, fresh water में culture करते हैं, वहाँ पे भी ये problem आती है, और जो उनका survival है, वो भी काफी कम मिलता है, possible reasons, lack of minerals, malting, how to diagnose, determine mineral content, और check molting time, तो जो भी आपकी feeding table, जो भी आपकी molting table है, आप उसको closely examine करें, और उसकी according आप अपने mineral content, calcium, sodium, magnesium, potassium, उनका balance बना के रखें, so that you can get the good survival, also good health of your shrimp. RMS से भी आप उसको काफी बार लिंक करते हैं, running mortality syndrome, तो ये कुछ clinical sign है, और उसके against में, तो ultimate अगर आप water quality को maintain रखेते हैं, एक schedule proper follow करते हैं, तो definitely prevention is better than cure. Abnormal condition, whitening of the muscles, और lack of minerals, इस तरह से आपको पीलापन, whitening सा दिखाई देगा, possible reasons क्या हैं उसके, low dissolve oxygen, कैसे आप उसको prevent करेंगे, test DO content, तो DO से आपको पता चल जाएगा, तो add the end वो ही आता है, कि अगर आपकी water quality optimum है, तो सबसे पहले, जब भी आप aquaculture कर रहे हैं, किसी भी, चाहिए fresh water, saline water, brackish water, तो सबसे पहले अपने water parameter को समझें, और अगर आपके आसपास में PCR based detection lab है, तो आप वहाँ पे भी अपने animals को ले जाके check करा सकते हैं, abnormal condition, muscles cram जिसे बोलते हैं, bending of the body, पूरा body मुड जाएगा, possible reasons किया हैं उसके, आपका जो vibrio है, वो उसका reasons हो सकता है, lack of minerals, minerals content का में, आपके feed में या water में high temperature, बहुत ज़्यादा temperature होगा, तो वो temperature stress की वज़े से भी issues होते हैं, how to diagnose, test total, vibrio count, mineral content of water, और आपका determiner temperature, तो water parameter conditioning आप okay रखेंगे, तो बहुत सारे issues आपके कम हो जाएंगे, क्योंकि एक बार अगर viral infection आया आपके culture में, तो major loss होगा, और final आपके पास hazard harvest ही solution बसता है, ये भी बहुत आपने देखी होगी image, जिसे आप black gill बोलते हैं, possible reasons क्या है, black bottom soil, अगर आपका bottom drainage ठीक नहीं है, वहाँ पे sludge इखटा हो रहा है, fungus हो सकता है, how to diagnose, check the color of bottom soil और check presence of fungus, तो animals पे आप चेक कर सकते हैं और उसके according आप उसको treat कर सकते हैं, ये फिर भी आप cure कर सकते हैं, अगर आप proper अपना probiotics वगेरा soil और water timely apply कर रहे हैं, तो ये issues नहीं आएंगे आपको, abnormal condition जैसा कि pictures में आपको देख रहा है, white gut बहुत नाम आपने उसका सुनाया, possible reason, white gut disease और बहुत पर water quality की वज़े से भी होता है आपका, how to diagnose, perform bacteriological analysis, PCR testing for EHP के लिए और water quality maintain रखे, उसमें organic juice वगेरा, अपने water soil probiotics वगेरा, gut probiotics वगेरा आप देंगे तो वो proper रहेगा, management of shrimp disease, कैसे आप उनको करेंगे, सबसे पहला जो है आपका purchase good quality seed from reputated hatchery, जिसमें आपका PCR negative larva for various viral pathogens and EHP, SPF आपके होने चाहिए प्रॉपर और reputated hatchery से आप उसको ले, access the health status of the post larva, before stocking, coloration, swimming pattern, वो आप चेक कर सकते हैं, उसका assimilize करें, larva को before stocking और optimum stocking आप करें, जो भी आप culture कर रहें, जिस भी technology के साथ कर रहें, अगर stocking आपका proper होगा, तो आपको issues भी कमाएंगे, over feeding को avoid करें, क्योंकि excess ammonia, excess hydrogen sulfide, excess carbon dioxide बनेगा, जो आपको animal को stress देगा, management of shrimp disease कैसे, monitor the water quality and parameter regularly, 24 into 7 का एक schedule बना लिजे, उस schedule को closely monitor कीजे, add probiotic bacteria in water to degrade organic material and other chemical for correcting the water quality, तो soil और water probiotic आप जरूर routine से use कीजे, जिसमें आपके lactobacillus हो सकता है, heterotrophic bacteria हो सकता है, जिस भी तरह का आप culture कर रहे हैं, और जो आपका sludge है, bottom drainage, जब भी आप shrimp farming कर रहे हैं, तो उस पे आप proper work कीजिए, और आपका central drainage proper होना ही चाहिए, अगर आप high stocking में culture कर रहे हैं, determine the water quality frequently, DO, temperature, pH, ammonia, nitrite, nitrate, salinity, mineral content, alkalinity, n number of parameter, यह उसके लिए हम separate video बना चुके हैं, description box में उसका link आपको मिल जाएगा, अगर आपके कोई भी questions, कोई भी answers, कोई भी doubts, और भी कोई आप suggestion, query है, तो आप हमें comment box में दीजिए, हम जरूर उस पर scientific approach के साथ, एक detailed video, detailed description video आपके लिए लेके आएंगे, और आपके questions को resolve करने का कोशिश करेंगे, जब तक हम आपके एक कोशिशन को अपने channel पर document ना कर देंगे, अगर आप कोई information, कोई communication चाहते हैं, तो आप हमें telegram या whatsapp कर सकते हैं, हमारा number, double line 71 15 5753, we are ancient India agribusiness, low investment business ideas and secure your investment, we are working as a progressive farmer, training and knowledge partner, consultant, business planner and partner, अगर अभी तक आपने हमारे channel ancient India agribusiness को subscribe नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजे, so that जो आगे आने वाले videos हैं, उनकी information आपको मिल जाए, और जो हमारी इंफॉर्मेशन हमने लिया है, ICAR, CIFI, Central Institute of Fisheries Education, मुंबई से एकदम scientific approach के साथ लिया है, तो अगर आपके कोई भी comment negative, positive और भी किसी topic पर आप videos चाहते हैं, कोई suggestion है, स्वजहाव है, तो आप हमें comment box में दे सकते हैं, और videos के तरह, और आपके solution के तरह, और आपके questions के तरह, हम उन पर भी work करेंगे, थाकिगु प्यू muchos सब्सक्राइब ऑभ जपके तरह, ूभ करें प।